क्योंकि हम कहाँ जाएँगे बताइए ना। अब हमारा ये उम्र हो चुका है कि अब हमको निकाल देंगे, कर देंगे तो हमारे बाल बच्चे हैं छोटे छोटे और भी बच्चे लोग हैं सबके, ये बच्चे कहाँ जाएँगे? आज रोड पे आ गए और ऊपर से महिलाओं के साथ में देह व्यापार करते करके ऐसा भी आरोप लगा रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल सकते हैं वो। हम लोग इधर आ गए तो मतलब वो कुछ भी गेम खेलने के लिए, मतलब पुराने जो मैनेजमेंट के व्यक्ति जो है ना, वो पूरा मतलब ढांचा तोड़ रहा है। लेकिन हमारे जितने 101 कर्मचारी हैं, हम लोग एक हैं और एक रहेंगे, हम लोग इसको लेकर रहेंगे। चाहे।
या यहाँ पर छत्तीसगढ़ के कुछ लोग आए हैं जो कर्मचारी है, उनसे बात करेंगे। सर क्या नाम है आपका?
आ, मेरा नाम कलादास डहरिया है और
कहाँ से आए?
मैं छत्तीसगढ़ से आया हूँ और छत्तीसगढ़ में आ, जिस तरीक़ा से भूपेश सरकार का जो एक मजदूर विरोधी एक आ, रास्ता तैयार किया है उन्होंने, उसी को लेकर के हम यहाँ पर बताने आए हैं। लगातार उनसे मिलने का कोशिश किए। मूल बात यह है कि छत्तीसगढ़ के अंदर एक निजी अस्पताल रहा है, Chandulal chandrakar medical collage अस्पताल। उस अस्पताल को सरकार ने, छत्तीसगढ़ सरकार ने अधिग्रहण किया। अधिग्रहण करने के बाद वहाँ के कर्मचारियों को निकाल दिया गया और निकालने के बाद छत्तीसगढ़ के विधानसभा में एक राजपत्र में कानून भी पास कर दिया कि जो पुराने कर्मचारी हैं वो नौकरी के लिए दावा नहीं कर सकते, जो संवैधानिक मूल्यों को भी इनकार करता है, संवैधानिक मूल्यों को भी वो गुमराह करता है। संवैधानिक मूल्यों के हिसाब से मांग करने का अधिकार सबको है, देना नहीं देना एक अलग बात है, परंतु आप कानून बना करके मांग करने के अधिकार को भी ख़त्म करते हैं।
कितने कर्मचारी को निकाला गया?
101 कर्मचारी को निकाला गया है और हम लोग चाहते हैं कि जितना जल्दी हो सके 101 कर्मचारियों को संविलियन करे। इसीलिए हम लोग दिल्ली आए हैं। दिल्ली की प्रेस वार्ता के माध्यम से बताना चाहते हैं कि देश के आम लोगों को भी कि कहीं पर भी 1970 और 80 के दशक में जो भी राष्ट्रीयकरण हुआ है, प्राइवेट से सरकारी हुआ है, वहाँ के कर्मचारियों को बाकायदा काम पर लिया गया है। लेकिन पहला बार है कि छत्तीसगढ़ सरकार नया विधेयक बना करके 101 कर्मचारी को काम से बाहर निकाल दिया है।
ये अधिग्रहण कब किया गया?
ये 3 सितंबर को जी 2022 और 2000 2021 को पूरा पूरा किया, 2021 को, और 2022 में हम लगातार आंदोलन कर रहे हैं।
तीन सितंबर दो हज़ार बाईस। आप भी उसमें थे कर्मचारी?
मैं जन स्वास्थ्य कर्मचारी यूनियन का प्रेसिडेंट हूँ जी।
अच्छा, प्रेसिडेंट। हाँ, क्या नाम आपका?
मेरा नाम दीपा रंधावा है, मैं छत्तीसगढ़ से हूँ। मैं Chandulal chandrakar medical college hospital की मैं लैब टेक्नीशियन हूँ। वहाँ मैंने कोविड टाइम पे ही का पूरा सेवा दिया है, जहाँ सब लोग डरते थे कि अपनी फैमिली को भी छूने से डर रहे थे, वहाँ उस समय हमने वहाँ सेवा भी दिया है। और हम छः महीने से कंटिन्यू आंदोलन पे हैं और आंदोलन के दौरान हम लेडीज़ों पे गंदा आरोप भी लगाया गया वहाँ पे कि वो बोला गया है कि देह व्यापार करते हैं इन लोग। तो जगह जगह उन्होंने पोस्टर भी लगाया हमारे कर्मचारियों के खिलाफ।
दिल्ली आने से पहले आपको छः महीने वहाँ भी प्रोटेस्ट किया है।
हाँ जी छः महीने से हमारा आंदोलन चल ही रहा है।
Chattishgarh सरकार ने आपकी बात नहीं सुनी।
नहीं सुनी है अभी तक।
आप भी उस मेडिकल में थे आप।
हाँ जी, मैं वहाँ की स्टाफ हूँ, लैब टेक्नीशियन हूँ वहाँ।
आपको भी बाहर निकाल दिया ना?
बाहर निकाल दिया बिना नोटिस के। कोई नोटिस नहीं बताया किस कारण हम आपको बाहर निकाल रहे हैं, कोई नोटिस नहीं, सीधा बोल दिया कि नहीं आना है तुमको।
मैम आपका नाम?
मेरा नाम सिंहा चलम है। मैं Chandulal Chandrakar memorial medical college Kachandur Durg से बोल रही हूँ, छत्तीसगढ़ से बोल रही हूँ। हमारे जहाँ हमारा 2013 से वो हॉस्पिटल चालू हुआ, उस समय से हम लोग उस जगह कार्यरत थे, सारे जो 101 लोग हैं। तो हम लोग को बिना नोटिस के बाहर कर दिया गया है और हमारा रोजी रोज़गार छीना गया है। हमारे वहाँ के मुख्यमंत्री जी से कई बार गुहार लगाने के लिए हम लोग गए थे, कम से कम तेरह चौदह बार वहाँ के मतलब मुख्यमंत्री से मिलने भी गए और आवेदन भी दे चुके, वहाँ से कोई सुनवाई नहीं हुआ है। हम लोग लास्ट में त्रस्त आके यहाँ दिल्ली में आए आप लोग के ज़रिए हमारी बात को आप लोग वहाँ रख सके, हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँच सके। यही हम चाहते हैं कि हम सबों को संविलियन किया जाए, क्योंकि जब हॉस्पिटल और कॉलेज का आप अधिग्रहण कर रहे हैं तो वहाँ के स्टाफ जाए तो हम कहाँ जाए। हाँ, एक सौ एक है, एक सौ एक है।
कितने स्टाफ टोटल थे?
मेरा नाम ललित कुमार पटनायक, चंदूलाल चंद्राकर, छत्तीसगढ़ से आया हुआ हूँ, दुर्ग ज़िले में रहता हूँ। मैं वहाँ पर हाउस कीपिंग इंचार्ज में काम करता था, देखता था सर। 2013 से शुरुआत से हूँ, लेकिन जब 2021 में या अधिग्रह ये घोषणा किया गया सरकार के द्वारा, हम मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी आए थे कि हम इस कॉलेज को अब हम लेने जा रहे हैं। तो उसके बाद चलता रहा, हम लोग तो समय से काम कर ही रहे थे, लेकिन ध्यान नहीं दिया ये किसी ने। जब अधिग्रहण हुआ है तीन सितंबर को, वहाँ पर जो कॉलेज के शासन पदाधिकारी डीन ये सब आकर के बैठना चालू है, मेडिकल सुपरिटेंडेंट और एमएस ये सब आ चुके हैं और धीरे धीरे सब आना चालू हुए सरकारी लोग। और हम लोगों को मतलब ये बोल दिया कि डीन सर कि अब आप सरकार के, अब हमारे स्टाफ नहीं हैं, आप लोग बाहर निकल जाइए। तो उसके बाद से हम लोगों का मतलब एक धरना प्रदर्शन चालू हुआ, तो पूरा चिट्ठी पत्र सब चलता रहा। हमने मुख्यमंत्री के पास में भी दिए गए, उन्होंने भी ध्यान नहीं दिए। कई बार वहाँ पर जो छत्तीसगढ़ में हमारे दुर्ग ज़िले में जो पार्षद के चुनाव उनाव हुए थे, उस समय में वो कॉलेज के कुरुद गांव तरफ भी आए थे, तो हमारे कुछ सदस्य लोग उनको चिट्ठी भी दिए, तो ठीक है हम मिलेंगे करके आश्वासन दिए, लेकिन कुछ नहीं मिले। अब आप बताइए कि छः साल भर हो गया है, छः महीना तक कम से कम कोई तनख्वाह नहीं, कुछ नहीं, बस चुपचाप बैठे हुए निकाल दो, आप लोग चले जाइए करके।
और जिस समय तक हम लोग कार्य करते रहे उस समय में भी हमको जितना न्यूनतम वेतन वेतन बनना चाहिए वो तो कभी हम लोग को मिला नहीं है। जो मर्जी पाए वही दिए, फिर भी हम लोग करते रहे।
कितना वेतन दे रहे थे?
हम लोग को जो जो प्राइवेट संस्था जो चला रहे थे चंदूलाल चंद्राकर वाले, कभी तीन हज़ार कभी चार हज़ार ऐसी दिए।
बंद
हाँ बस बस न्यूनतम वेतन मतलब जो बनना हमारा अधिकार वो हमको कभी नहीं मिला। अगर तरीके से सभी जो एक सौ स्टा एक, एक सौ एक स्टाफ है उनको अगर जोड़ा जाए तो बारह करोड़ से ज़्यादा बनेगा। तो भी हम लोग ये सारी चीज़ को लेकर
पहले जैसे संस्था निजी थी, आप जब जुड़े, और अब है वो गवर्नमेंट
निजी संस्था थी, हाँ हाँ सरकारी, हाँ सरकार सरकारी हो गई।
सरकारी उसको अधिग्रहण कर लिया है, अधिग्रहण कर लिया, लेकिन क्या है टाल मटोल कर रहे हैं, नहीं रखेंगे करके।
अच्छा सरकारी।
ये कंडिका बारह ला करके पूरा पूरा निकालने के प्लानिंग में चल गया था। अब जैसा प्लानिंग में चला है, सबको खबर दिया गया चिट्ठी, वहाँ के विधायक लोग, कांग्रेस के विधायक लोग प्रॉपर सबके पास गए, किसी ने भी वो ये नहीं बोले कि हमको एक बार मुख्यमंत्री से मिलवा दो, हाँ ठीक है मिलवाएंगे मिलवाएंगे, लेकिन आज तक किसी ने भी वहाँ के कांग्रेस के एमएलए छत्तीसगढ़ के अंदर में जो दुर्ग जिले में रहते हैं, आज तक किसी से मिलने के लिए नहीं दिए उनसे मिलने के लिए।
कितने सालों से आप लगे हुए इस पर?
हम लोग 2013 से वहाँ पे कार्यरत हैं, शुरुआत से।
शुरुआत से है, शुरुआत से ही है।
हाँ, जब जब न्यू डली गई तभी से।
2000 न्यू इंडिया डाला गया तब से हमारे पूरे सर
आपकी मतलब आपकी मांग ये है कि अब हम सरकारी में ही करवा दें।
हाँ संविलियन करा।
बिल्कुल संविलियन करना पड़ेगा उनको, क्योंकि हम कहाँ जाएंगे बताइए ना। अब हमारा ये उम्र हो चुका है कि अब हमको निकाल देंगे कर देंगे तो हमारे बाल बच्चे हैं छोटे छोटे, और भी बच्चे लोग हैं सबके, ये बच्चे कहाँ जाएंगे? आज रोड पे आ गए और ऊपर से महिलाओं के साथ में देह व्यापार करते करके ऐसा भी आरोप लगा रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल सकते हैं वो। अरे तुम संविलियन नहीं कर रहे हो, लेकिन ऐसा तो नहीं करना चाहिए हैं। सरकार मतलब, मतलब आपस में लड़ो। और अभी तक कल हमने सुने हैं कि हम लोग ट्रेन में बैठे हैं, कुछ साथियों से मतलब कुछ साइन करवा रहे हैं वहाँ के कॉन्ट्रैक्टर और पुराना मैनेजमेंट मिल करके, मतलब वो क्या साइन करवा रहे हैं कि ये साबित कर रहे हैं कि ये, ये यहाँ के ये नहीं है, वो स्टाफ नहीं है करके। ये गलत बात है, उनको सोचना चाहिए।
हम लोग इधर आ गए तो हम लोग अपना
हम लोग इधर आ गए तो मतलब वो कुछ भी गेम खेलने के लिए, मतलब पुराने जो मैनेजमेंट के व्यक्ति जो है ना, वो पूरा मतलब ढांचा तोड़ रहा है। लेकिन हमारे जितने 101 कर्मचारी हैं, हम लोग एक हैं और एक रहेंगे, हम लोग इसको लेकर रहेंगे, चाहे सरकार जैसा भी रहे।
तब नियुक्ति जब तक नहीं मिलेगी।
नहीं, बिल्कुल हो सके तो अ-, अगला उग्र आंदोलन भी करने के लिए तैयार है, भले हम अपना जान देने के लिए तैयार हैं, कम से कम हमारे बाल बच्चों को तो देखेंगे।
बिल्कुल
ऐसा नहीं होना चाहिए सर, इसको बिल्कुल उठाइए आप लोग,
आप लोग के चैनल के जरिए आप आवाज़ उठाइए।
क्योंकि देखिए हम उतना दूर से आए हैं, एक विश्वास पे आए हैं, सरकार उधर ध्यान नहीं दे रही, उधर भी जा रहे हैं, उधर भी बोल रहे हैं, और उसके बाद आज हम दिल्ली भी आए हैं इसी वार्ता के लिए। ठीक, धन्यवाद।
दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और न्यूज़ 22 लाइव को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। देखते रहें न्यूज़ 22 लाइव, सदैव आपके साथ।